जब मक्खी की तरेव चासनी में डूबे हुए लोगों का जब पर उखड जाएगा तो अटोमेटिक सारे लोग फिर से मोधी बिरोधी हो जाएगा। पूरे देश को हिंदू, मुसल्मान, मंदिर, मजीद, इंडिया, पाकिस्तान और देश में इसके इलावा कोई एक मुद्धा बताईए जो देश में हो वो माइंड रीडिंग एक फार्मूला है जिसको उस लड़की ने खतम कर दिया आप दिरंदर सास्ती पे चर्चा कर रहे इस स्कूल में हमारे हां तो यह होती है ना साधी कांपियां भी आप रख करके आओ तब एक्जामनर को बोला गया बिटा तुम इसको पूरे नंबर देना इसी काम का के जीवाल जी दो सो रुपया दे रहे हैं पीडियस में और हम लोगों को सत्तर रुपय पे बध्वा मज दो पे यह सरकार जो निकली थी भी सुगुरू बनने के लिए यह सब के चेले खुद हो गए भी सुगुरू कहीं चला गया दोसरो मुश्कार मैं विकास आप देखरें सिटीव इंडिया और इस समय में जंतर मंतर पे मौझूद हूं तमाम लोग हैं यहां पर और दोजार चौबिस का माहौल बन रहा है पूरे देश में और अलग लग लोग हैं अलग लग विचार हैं ऐसे में तमाम लोग हैं उनसे जानी कुछित करेंगे क्या कहेंगे क्या लग रहा है आपको बाबा दोजार चौबिस में क्या लग रहा है हम किसान आदमी है हमारा जो काम करेगा उसी को मोट देंगे तो मोधी जी ने बहुत किसान के लिए महगाई कुछ बढ़ाए हुए है और उसमें किसान बड़े बाले जो है वो तो ठीक ठाक में पले हैं और जो चोटे जिसान वेकार हो चुके हैं अब फिर भी बुट वहीं देंगे अब जो काम करें विसी को देंगे हैं मोडी जी ने काम किया है हां काम जो किया है तो उनको भीज देगे वही किनार रहा है महगाई बड़ अचर पक generally कि अज़ काम करें घू किसा मिल्ड़ा खरीदे रहें अचरें عن रहात तो क् demonát मिंल जाता है फोइन यह मिल जाता है जी क्या कहा हैंगे 24 मिं क्या मotbut कुछ नहीं कुछ नहीं हम लोगों को रहे होते हैं। सबसे पहले हैं, पहली बात है कि हम लोग फेर प्राइस डेलर हैं, तो आप तनखाद मिलना चाहिए, कम से कम रुपया तो यह सिर्कार सुन नहीं रहे हैं तो हम सरकार के बारे में कैंस नहीं क्या तो क्यास कि था अगर हमारें पتي operates सबस्क्राइब करेंगे तो हम उनके बारे में सोचेंगे तो हम सबस्क्राइब कि एक पैसा नहीं बढ़ा है जब से यह हैं दूजार चोविस में क्या लग रहा आपको मोधी की सरकार नहीं आएगी किसानों की बिरोधी है नौजवान बिरोधी है स्वास्त बिरोधी है किसान की आगरिक बिरोधी है कोंचे किसान की आधुगनी हुई आप बताईए लगी किसान का दिल्ली अर्याना उत्तर प्रदेश किसी भी एक भी किसान को खड़ा करके बता देगे ढलाई महाचारे किसान पुरी भारत वर यु हम एक बी ऐधार थयक्या मार्गस पघृ ही तो मैं फर्थर भग्त होंगों गाउन अधिकी मोधी नग्रेसे संभानीडी में कितना मेंदू कर दिया डीजिल यूरिया मेंद कर दिया प्रिट्ट्रोल मेंद दनिक किसान के संबंदित कोई भी फटलाजार्ट कोई बीज कोई भी बता जो सस्ता हुआ हो एक भी आप पत्रकार हैं तमाम लोगों से आप पूछते हैं किसी एक के बारे बताईए कि जो सस्ता किया हो मोधी सरकार ने एक भी पत्रकार हैं उच रहें आप बिपक्ष में कोई भी नहीं है मोधी भी तो चौदा के पहले भी भाजपा भी नहीं थी कितनी सीट थी भाजपा की साड़े 300 सीट पे आ गया तो जो आज 50 सीट पे है क्या वो साड़े 300 सीट नहीं आ सकता बिलकुल आएगा अब लेकिन ल जाएगा जब मक्खी की तरे चासनी में डूबे हुए लोगों का जब पार उखड जाएगा तो अटोमेटिक सारे लोग फिर से मोधी बिरोधी हो जाएगा बड़ी बात कर रहें सरा आप धरम को लेकर बिलकुल हम सही बात कह रहे हैं जो देश में चल रहा है मैं वही कह र जो देसमें हो एक भी मुद्दा पत्रकार हैं आप बताईए एक भी मुद्दा देख का बटा देजीए दो देश के नाम पे हो अठरे धिरे अरे नदर सास्तरी का भेजिए भिंदुरास बनाएंगे जिर्वा बनाएंगे ख़तम कर दिया वहारी लड़ी कि का नाम ता उसक वो चमतकार बता रहा था, वो पता चला उस चमतकार का ही बलतकार हो गया, क्या चमतकार है उसके पास, वो माइंड रीडिंग एक फार्मूला है, जिसको उस लड़की ने खतम कर दिया, आप दिरंदर सास्ती पे चर्चा कर रहे हैं, चर्चा करके उसे आप बड़ा बना दें हाँ तो क्या मुसल्मान इस देश का दूसरा नागरिक है क्या मुसल्मान इस देश का दूसरा नागरिक है क्या मुसल्मान इस देश का दूसरा नागरिक है क्या मुसल्मान इस देश का नागरिक है जो उसको काटने के लिए आपको चाकू को रखना पड़ेगा साड़े आट स आएखोरे, इस देश में भी यह जो किया होता तो। में और कोई आबादी होती नहीं होती अखिर किन मुद्दों को लेकर इस बार 2024 में आप सोचेंगे मुद्दा ये है स्वास्त शिक्षा रोजगार सड़क पानी बिजली ये मुद्दा होना चाहिए लेकिन मोदी जी ने तो घर घर बिजली पहुंचा दिया कहा बिजली पहु होँगे हैते हों पूरे पहरत में सब सह्भाषी कि बिजली अत्तर प्रतेस में योगी जीने कर दिया अब भारत कीWould अब रिकार्ट देखलीजे मुद्दे मुद्द्र हो रहा है उसी को इनक काउंटर कहते हैं कि ऊनके क्रीमिया जिन के ऊपर 10000 मकद में चल रहा है अभी देश की बेटियां छहां जंतर बंतर प recommends जाल रहा है जेए अजी कोई को जाए विया अक्था चल रहा हुआ अभी जो जाए ज हम फ़ी दहर्म के नाम पे चल रहा है अभी तर्बेंट में पे देखकर और अप देखेंगे तो खुड विंधिया चमय ऊठकर कितने नौजवानों को रोजगार मिला उतरपर्देश में जो गलोबल इन्वेस्मेंट है आप बताईए कितने नौजवानों को यहां बहुत सारे बेज रोजगार अभी धरने पे बैटे हुए थे सारे पीडियेस दीलर आए हुए थे पूरे भारत के मोधी सरकार मोधी सरका का एक भी आदमी यहां जाकने तक नहीं आया कि उन पीडिय डीलरों की कुछ सुन ले क्या देश में चल रहा है एक मनमानी चल रही है नशनल मीडिया मोधी जी को आस्मान पेड़ाया है बाकी कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ और भी ची क्या कहेंगे 2024 में क्या सोचेंगे जी मैं तो बहुंदी जी का बड़ा फैन हूँ चुकि उनके काम बड़े अच्छे लगते हैं जो कि क्या जैसे हिसे आगर उनकी आप तारीफ करो तो तारीफ करवाना वह जानते हैं आप अगर उनकी बड़ाय ने करोगे न वह हमारे लिए काम ने करते आज जानते हैं क्या उन्होंने किया है पूरी दुनिया का सबसे महगा सिलेंडर हमको दिया आप गूगल पर चेक कीजिए दुनिया का सबसे महगा सिलेंडर दिया तो क्या मैं इसे खुश नहीं हूँ क्यों भाई क्यों ने खुश रहेंगे अरे को नंगा सेर नहीं सेर को पॉल रहा था बढयें महगा सामान शामान अर्व नहीं खरीद ऑगे तो आप कैसे लगोगे कि जो है आप असली भक्त हो कैसे लोगोगे अरे उनको यह प्रमाड़त होना चीए यह सारी चीजे जब करोगे जब आप आम आदमी से हट करके कुछ भी सेश करोगे तभी तो लगोगे कि हाँ आप उनके पक्के समर्थक वाले हैं तभी तो लगोगे कुछ तो आप में डिफ यह ठीक है आपको मंदिर मिल रहा है वहां पर किताबी ले जाकर के पड़ो वहां पर ठीक है इस्कूल की क्या जुरुत है वहां पर ठीक है क्या जुरुत है कोई काम है आपका ना आपको होस्पिटल की जुरुत है तो आपको रोड की जुरुत है बिलकुल मंदिर में अगर उससे फाइदा ना होता तो सरकार उनकी परमोशन क्यों करती थोड़ा समय इसलिए भी कुछ यह हट करके जैसे ने पोस्ट लिक्या आते जैसे एक पोस्ट आपने सुना बिश्व गुरू का यह नया पोस्ट इजाद किया गया अब इसके लिए कितनी पढ़ाई पढ़ बिल्कुल बेकार होगे सिक्षा बिल्कुल ठीक नहीं है अच्छे यह बता दीजिए इसकूल में हमारे हां तो यह होती है ना साधी कांपियां भी आप रख करके आओ तब भी एक्जामनर को बोला गया बिटा तुम इसको जो है पूरे नंबर देना फेल मत करना पचास प् अब देखा था एक समय नकल आध्या देश लागू हुआ था ठीक है एजुकेशन उस समय था ठीक है हम लोग तो उसी जमाने के लेकिन यह नई सिच्छा नीती जो आई है अब नई सिच्छा नीती को यह मेरे को नई समझ में आ रहा है ठीक है तो मुझे लगता है उससे यह बैटर रहे वहां पर नमबर मिलते थे लोगों को जहाब रहा है यहе देखिये ल्गे मिल रहा है अभी दिल्ली में के पोष्टरों में कि उत्तरप्रदेश की बात लिखी है दिल्ली के पोस्टरों में कि उत्तरप्रदेश में कितने यह लाख कि यह 163, nggak, सम्ल्ध कैसे जो भाइब दिखाए जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में इतना मिलाए तो यह पीसे अगर हमको रोजगार मिला होता हम इसे तो यह दर नहीं है हम लोग अच्छा कम थोड़ी कर रहा है है हम लोगों को जो है बिना काम के मतलब काम कराए जा रहा है पैसे नहीं मिल रहे हैं एक भी रूपया नहीं मिल रहा है तो फिरी के मजदूरी करने के लिए हम लोग बने हैं ठीक है तो इससे बड़ी आभी कुछ है है भाई काम के बदले पैसे मांगो यदा अपराद है ना है आप सेवा कर रहा है मतलब भाई सबको बिना पैसे करना ची हैं और हम लोगों को 70 रुपय पे बध्वा मजदूर के तरह काम कराया जा रहा है बताइए आपके नेजर में सही है कि गलत वही काम सेम 200 रुपया और वही काम हम लोगों को 90 रुपया 30,000 सेलरी अपरेल से मिलने जा रहे हैं यहां पर तमाम लोग हैं और और भी कुछ पाकिस्तान इन चार पांच मुद्दों पे यह सरकार जो निकली थी भी सुगरू बनने के लिए यह सब के चेले खुद हो गए भी सुगरू कहीं चला गया यह जुम्ला लेकर के आते हैं और जुम्ला की सरकार है इनके जुम्ले लोग अब समझ चुके हैं क्योंकि दस साल ह कि यह क्या क्या करेंगे और क्या करेंगे यह कहते कुछ हैं करते कुछ हैं इसलिए जनता ने मन बनाया है कि अगली बार कोई नहीं सरकार तो देखिए तमाम लोग ते उत्तर प्रदेश से आई हुए थे और सबसे बड़ी बात की अपनी परेशानी प्रॉब्म को लेकर जब इसमें लोगों की नहीं सुनी गई तो इन्हों दिली का दरवाजा किट कटाया कि केंदर में और सकी राज단ी दिली है तो यहां पर देश के प्रधान मंत्री अह तुमाम मंत्री बैठते हैं और उन्हीं से अपनी क्वार लगाने यह लोग दिली जनतर मंतर पर पोंचे थे की आप लोगों की बात सुनें के लिए निये कोई बहुण हяжा है नहीं बलकि हमारे प्रोग्राम को दबाने के लिए बाजपा के दो तीन चेले हां मन्च लगा करके लिए इसली का मामिला चला रहे हमारे आध्मियों को घूशने नहीं धिया भी राहूल जी ने सब लंदन में करने का कि मा हमारी आवाज ढबाए जा रही है अधिया आधिकार आवाजल ने अपने अपने आखों से देखा कि हमारी आवाज दबाने के लिए पुलीस हं को आने नहीं dites है भी बदीकार पोलने का अधिकार एग भी न्यूचैनल थे एड़ी के ख्लाब थे तो तुरन्त व जेल में आए, कांग्रेस शाट साल इसी देश में थी, कितने भी पक्ष के लोग जेल में थे, और कितने भी पक्ष के लोग CBI और E.D. की चार्च में थे, तो देगे ये तमाम लोग ते उत्तरप अदेश से और अपनी प्रॉलम को लेकर जंत्रमंतर पर आये थे, हालां कि इन 2024 में क्या होगा, आप लोग क्या सोचते हैं, 2024 को लेकर अपनी राय कमेंड में जरूर करें